यहाँ पर एक ट्रेंड अलर्ट है। आजकल ये ट्रेंड बहुत ज़्यादा आ रहा है कि आपने, जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा, इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपसे कि आप जब Jeans Tops पहनते हैं तो अपने आप को कैसे एक्सेसराइज कर सकें। दो चीज़ें ध्यान देने की है। व्हेन आई से accessorize, मेरा मतलब है necklace कैसे पहने, earrings कौन कौन से पहन सकते हैं, कैसे स्टाइलाइज कर सकते हैं, हैंड एक्सेसरीज कौन सी बेस्ट आप पहन सकते हैं जिससे कि आप अपने बेस्ट वर्जन ला सकें। And when I say jeans top, I mean casual wear. जब आप अपने दोस्तों के साथ बाहर जाते हैं, कैजुअली बाहर जाते हैं, daily wear के कपड़े पहनते हैं, Jeans Tops पहनते हैं, तो अपने आप को कैसे accessorize कर सकते हैं। जिन लोगों को पहले से ही पता है कि उनको अपने आप को कैसे accessorize करना है कैजुअली, उनके लिए वीडियो किसी काम का नहीं है। There are tons of useful videos in my channel, आप उनको देख सकते हैं। एंड प्लीज़, मेरा थ्रोट थोड़ा ख़राब है, होली पार्टी थोड़ी ज़्यादा हो गई थी, so ignore that. And with that note let's begin our video. Hi, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery. Broadly speaking, jeans as a casual wear बहुत ही सेफ ऑप्शन है। जीन्स या तो आप प्लेन हल्की सी वॉश के साथ पहन सकते हो और जनरली इसमें बहुत तड़क भड़क नहीं होती। अगर बहुत ज़्यादा तड़क भड़क है तो माइंड इट, आपको किसी भी तरह की jewellery की ज़रूरत नहीं है। Jewellery इस पूरे शो को ख़राब कर देगा। लेकिन जनरली जैसे हम सभी जैसे नॉर्मल जीन्स पहनते हैं, सभी सेलिब्रिटीज़ पहनते हैं, आम आदमी हमारे आपके जैसे सब लोग पहनते हैं, तो वो आपकी jewellery सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा असर नहीं डालेगा। बस इतना ध्यान रखना है कि आपका थीम कैजुअल है, daily wear है, बस। अब हमें अगर necklace, earrings या हैंड एक्सेसरीज डिसाइड करना है तो necklace और earrings आपके टॉप के स्टाइल के हिसाब से डिसाइड होंगे, उसकी नेकलाइन के हिसाब से डिसाइडेड होंगे, उसके कितना बिजी प्रिंट है, क्या उसमें अपील है, क्या कलर है, उसके हिसाब से डिसाइड हो सकता है। और आपके हैंड एक्सेसरीज आपके कफ लेंथ या स्लीव लेंथ कह सकते हैं, उसके हिसाब से डिसाइड होता है। तो पहले शुरू करते हैं कि आप किस तरह के necklace पहन सकते हैं अपने टॉप के, यानी जो आप अपने अपना अपने जो टॉप्स पहन रखा है, भले वो टी शर्ट हो या कैजुअल टॉप्स हो, उसके हिसाब से जो नेकलाइन है उसके हिसाब से आप कौन सी necklace पहन सकते हैं, देखते हैं। अगर आप कोई प्लेन टॉप पहन रहे हैं, कंसिडर दिस कि आपने वाइट रंग का पफ स्लीव का या स्लीवलेस एक प्लेन सा टॉप पहना है, उसके ऊपर आप जो है लॉन्ग necklace लेयरिंग कर सकते हैं। यहाँ पर लॉन्ग कुछ इमेजेस में आप देख पा रहे होंगे कि लॉन्ग necklace आने से आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी में एक अलग सा एक पहचान बन जाती है, एक अलग सी एक एलिमेंट जुड़ जाती है, जिससे कि you look the best version of yourself. But ध्यान रहे, जब सिर्फ प्लेन सिंपल सॉलिड कलर हो तभी आप उसके ऊपर ओवरलैप करेंगे necklace का, अदरवाइज आगे देखते हैं और क्या क्या ऑप्शंस हैं। अगर आपके टॉप का नेक लाइन जो है वो ही एक मेन डेफिनेशन है, जैसे मान लीजिए आपने बोट नेक लाइन का कोई एक बहुत सुंदर सा टॉप पहना है, तो वही उसका स्टेटमेंट है, उसके साथ आप ज़बरदस्ती necklace डाल करके उसको मैसअप मत कीजिए। आपको डालना ही है तो जो सबसे लाइट चेन का गोल्ड या फिर सिल्वर का आपका एक बहुत लाइट सा पेंडेंट आता है वो डाल सकते हो। थोड़ा भी आपने ज़्यादा हैवी लिया तो आपकी नेकलाइन मेस्ड अप हो जाएगी। तो जब भी कोई नेकलाइन आप ऐसी पहनो जो आपको लगे कि that is the statement of your overall persona, do not, you do not need a necklace.
आपके अगर टॉप में लेट से प्रिंट है, एम्ब्रॉयडरी है या जो भी ऐसा है जो विजुअली थोड़ा सा बिजी है, आपको necklace की कतई ज़रूरत नहीं है। Another thing, as a thumb rule आप ये मान के रखिए कि जो भी आपके necklace का शेप है, सॉरी, जो भी आपकी नेकलाइन का शेप है, एग्जैक्टली आपको वैसा ही necklace ना पहने तो बेहतर। जैसे कि मान लीजिए आपने वी नेक का कुछ पहना है और एग्जैक्टली वी नेक का ही आपने उसके ऊपर necklace पहन लिया, दोनों की पर्सनैलिटी मिक्स हो जाएगी, कुछ भी मज़ा नहीं आएगा। आप राउंड नेक पहन रहे हैं, उसके ऊपर आप एक लॉन्ग पहन सकते हैं। आप डीप नेक शर्ट पहन रहे हैं, उसके ऊपर आप एक लाइट सा पेंडेंट डाल सकते हैं। अदरवाइज मैसअप करने की ज़रूरत नहीं है। आपका हाई नेक टर्टल नेक है, उसके ऊपर आप लॉन्ग necklace ओवरलैप करके single layer, double layer, triple layer पहनिए, कोई दिक्कत नहीं है। आइए earrings की बात करते हैं। earrings में सबसे ज़्यादा सेफ, सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल सेटअप अगर कोई earrings दे सकती हैं तो वो है स्टड्स यानी टॉप्स जो आप पहनते हैं, या फिर हुप्स यानी बालियां। सिंपल विदाउट एनी टेक्सचर के आप जो बालियां पहनते हैं वो प्रोफेशनल सेटिंग में, कैजुअल सेटिंग्स में, किसी भी तरह के आपने casual wear पहना है या हल्का सा पार्टी वेयर टाइप्स का भी पहना है तो भी वो अमेजिंग लगेगा, सेफेस्ट बेट है। सिंगल स्टड्स जो आते हैं आपके डायमंड के या अमेरिकन डायमंड के, जो भी आपको सही लगता हो, सिल्वर आपको पहनना है या गोल्ड बेस पहनना है, रोज गोल्ड बेस पे पहनना है, वो आपकी मर्जी है, वो आप अपने स्किन टोन के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। But this is the best for a casual and professional setup, safest है। Now earring आपको बहुत ही हमेशा लाइट रखनी है, कभी भी हैवी रखने की सोचिएगा भी मत। अच्छा, लाइट रखने में भी ख्याल ये आता है कि कलर क्या रखा जाए। तो पहला थंब रूल ये रहेगा कि अगर आपको लगता है कि आपके पूरे जो आपने टॉप्स और डेनिम या टॉप्स और जो भी लोअर पहना है उसमें बहुत ज़्यादा कलर नहीं है, वाइब्रेंसी नहीं आ रही है, सिर्फ अर्दी शेड्स हैं, फॉर लेट से आपने कुछ बेज कलर का टॉप पहना है और नीचे डेनिम पहनी है, तो इसमें कोई भी वाइब्रेंट कलर नहीं आ रहा है, तो आप अपनी बाकी एक्सेसरीज से एक कोई कलर सिलेक्ट करके जो भी आपका फेवरेट हो उससे एक थीम क्रिएट कर सकते हैं। लेट से आपने मरून कलर का पर्स कैरी कर लिया, मरून कलर के हील्स या फ्लैट्स ट्राई कर लिए, एंड आपने जो इयरिंग सेलेक्ट करी उसमें भी हल्का सा मरून का टच है, so that will give a single colour element to your overall persona and you will look at your best. जब भी आप कोई ऐसा टॉप पहनते हैं जिसमें आपका हाई नेक है, यानी नेक एकदम ऊपर तक कवर्ड है, किसी भी रीज़न से हो, आप भले वो वेदर की वजह से हो या आपकी लाइकिंग्स की वजह से हो, या स्लीव्स पूरे एकदम आपने ढके हुए, यानी आप ओवरऑल थोड़े से ढके हुए ही नज़र आ रहे हैं, तब इयरिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऐसी इयरिंग पहनिए जो आपके फेस की तरफ फोकस लेकर के आए, आपके फेस को और ज़्यादा you know highlight करे। वहाँ पे आपको थोड़ी सी एक स्टेटमेंट वाली इयरिंग पहनना ज़रूरी है। बहुत सिंपल सा सिर्फ हुप्स या फिर बहुत सिंपल सा स्टड वहाँ पहनेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। थोड़ा सा इयरिंग के स्टाइल में लाइट रखते हुए ही थोड़ा सा you know style में प्ले करिए, डिज़ाइंस देखिए और उसके हिसाब से पहनिए, आपके फेस पे एक अलग सा ग्लो आएगा।
हैंड एक्सेसरीज की बात करते हैं। यहाँ पर एक ट्रेंड अलर्ट है। आजकल ये ट्रेंड बहुत ज़्यादा आ रहा है कि आपने एक ही रिस्ट में ब्रेसलेट और वॉच एक साथ पहनी है और दूसरे हाथ में आप चाहें तो कोई हल्का सा ब्रेसलेट डाल सकते हैं, चार्म ब्रेसलेट डाल सकते हैं, या फिर सिर्फ एक रिंग भी काफ़ी है। बट जो मैंने एक रिस्ट में आपको वॉच और ब्रेसलेट एक साथ पहनने वाला बताया, पहले होता था कि वॉच एक में पहनी, ब्रेसलेट एक में पहनी, बट ये भी बहुत ज़्यादा चर्चा में है, दिख रहा है लोगों के ऊपर, लोग अपनाते जा रहे हैं। जल्दी आपको अगर नहीं पता है तो पता चल जाएगा, तो आप इस तरह का चीज़ फॉलो कर सकते हैं। ब्रेसलेट पहनते वक्त ये ध्यान रखिए कि आपकी स्लीव जितनी शॉर्ट रहेगी, स्लीवलेस से लेकर के थ्री फोर्थ स्लीव तक, यानी थोड़ा सा जब डिस्टेंस बचे, आपके हाथ में कुछ खालीपन रहे, तब आपके ऊपर ब्रेसलेट ज़्यादा खेल के आएगी। मेरे हिसाब से मैक्सिमम एल्बो लेंथ तक की आपकी कोई भी अगर स्लीव है उस पर ब्रेसलेट बेस्ट दिखता है, स्लीवलेस से लेके एल्बो लेंथ तक। उसके आगे आप चाहें तो फिर अगर आपकी स्लीव आ रही है तो आप ब्रेसलेट अवॉइड कर सकते हैं, आप सिर्फ वॉच पहन सकते हैं। और आपको ये अब तक ऑब्वियस हो गया होगा कि अगर आपकी लॉन्ग स्लीव टी शर्ट है, लॉन्ग स्लीव स्वेटर्स हैं, या कुछ भी आप ऐसा पहन रहे हैं जो आपकी स्लीव्स को पूरा कवर कर रहे हैं, तो आप ब्रेसलेट नहीं पहनेंगे। आप उसके अंदर एक वॉच पहन सकते हैं because watch serves a functional purpose as well, but bracelet is only for beautification purposes और वो सिर्फ मैस क्रिएट करेगा, कोई फ़ायदा नहीं है ऐसे केसेस में ब्रेसलेट पहनने का। रिंग के बारे में कभी सोचना नहीं है, रिंग सभी कुछ भी आपने पहना हो रिंग हमेशा सही जाएगी ही जाएगी। रिंग सिर्फ तभी आ, गलत हो सकती है जब आपका हाथ भी अंदर ही छुपा हुआ हो या सिर्फ एक थंब आउट हो आपके स्लीव से। ऐसा बहुत रेयर केसेस में होगा, या फिर आप रशिया में रहते हैं, बहुत ठंडे प्रदेश में रहते हैं, तब ऐसा हो सकता है। Otherwise ring is always good to go. Do not over chunky pieces मत पहनिए। आजकल मल्टीपल रिंग्स का ज़माना है, मैं वेडिंग्स की बात नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मली भी आप एक ही फिंगर में एक दो रिंग को स्टैकअप कर सकते हैं, दोनों लाइट रिंग्स रखिए, अच्छा लुक आएगा। आपको अगर थोड़ा सा स्टेटमेंट देना है तो आप एक हाथ में किसी भी फिंगर्स में रिंग पहन लीजिए, दूसरे में आप थंब रिंग पहनिए, it will look amazing. Hope you like the video. मैं कोशिश कर रहा हूँ ऐसे वीडियोस बनाने की जो कि थोड़ा सा वेडिंग से दूर हो, यानी प्री वेडिंग हो, पोस्ट वेडिंग हो, क्योंकि बहुत सारे आप लोगों ने सजेशंस दिए थे कि मैं सिर्फ ब्राइड्स पे ही कॉन्सेंट्रेट करता हूँ करता हूँ और एक्चुअली आप में से बहुत हज़ारों सब्सक्राइबर्स मेरे ऐसे हैं जिनकी शादी हो चुकी है या अभी हुई ही नहीं है, तो वो बाकी लुक्स के लिए भी मुझे बताते हैं, इसलिए मैं ये वीडियो लेकर के आया। आप में से जो लोग नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल पे बाकी बहुत सारे अमेजिंग वीडियोज़ हैं, कंटेंट देखिए और तब सब्सक्राइब करिए। I am sure आपको बहुत मज़ा आएगा क्योंकि ऐसा कोई और चैनल है नहीं, राइट। आप अपने सजेशंस मुझे कमेंट में या फिर मेल भी कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको रिवर्ट रिप्लाई करता हूं कि आपका क्या बेस्ट सोल्यूशन हो सकता है। ज़रूरत पड़ती है तो हम वीडियो कॉल पे भी एक दूसरे से रूबरू हो जाते हैं। ओके, सो मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic only suggested by my subscribers only. I am Saumitra signing off for now, your jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.